नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं जेमिफ्लोक्सासिन मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक उसके बारे में कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए जेमिफ्लोक्सासिन जो है वो यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके DOSE के बारे में कि कितने DOSE में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है, उसके साइड इफेक्ट्स क्या है, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो जेमिफ्लोक्सासिन मेडिकेशन ये एक एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। और सबसे पहले ये जो लंग्स इन्फेक्शन होता है, मतलब कि हमारे फेफड़ों के अंदर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन फैलता है तो उसको ट्रीट करने के लिए भी जेमिफ्लोक्सासिन यूज़ किया जाता है। फिर जो यूरिन इन्फेक्शन होता है कि जिसको हम यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन कहते हैं, तो उसमें भी ये एंटीबायोटिक जो यूज़ किया जाता है और बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है ये जेमिफ्लोक्सासिन। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं और जानते हैं आज के लेक्चर में जेमिफ्लोक्सासिन के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो हमारा मेडिसिन कोर्स के उसके अंदर आप ऐसे ही सीख सकेंगे बहुत सारी दवाइयों के बारे में जिनके बेसिक यूज़ के बारे में आप सीखो, उनके साइड इफेक्ट्स क्या होती है, उनके DOSE क्या होते हैं, वार्निंग कॉन्ट्राइंडिकेशन, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो समझो कि ये कोर्स आपको ज्वाइन करना है तो हमें व्हाट्सएप करें, हमारा व्हाट्सएप HELPLINE नंबर है 9016312020। तो, तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं जेमिफ्लोक्सासिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं और ये बहुत सारे अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है और ये एक थर्ड जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास का एंटीबायोटिक मेडिकेशन है। तो अब उसके लेबल की स्टडी करते हैं हम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि G-CIN जो है उसका ब्रांड नेम है कि जो ल्यूपिन फार्मास्यूटिकल उसको मैन्युफैक्चर करते हैं। जेमिफ्लोक्सासिन की जो स्ट्रेंथ होती है वो रहती है 320 मिलीग्राम और ये जो है वो फिल्म कोटेड टैबलेट रहती है और एक टैबलेट के अंदर 320 मिलीग्राम जितना जेमिफ्लोक्सासिन जो है वो प्रेजेंट होता है। और यहाँ पे हम उसकी और डिटेल स्टडी करें लेबल की तो ये शेड्यूल एच ड्रग है। यहाँ पे आप खास देख सकते हैं कि ये मेडिकेशन जो है वो शेड्यूल एच में आती है, मतलब कि जब भी आप उसको रिटेल में जो है वो बेचते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको जो है वो बेचा जाता है। फिर बच्चों से ये मेडिकेशन को दूर रखना है, फिर लाइट से प्रोटेक्ट करनी रहती है और मॉइस्चर से भी उसको प्रिवेंट करके आपको रखना होता है। और ये मेडिकेशन जो है वो इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू बनाई गई है। तो अब उसके बेसिक यूज समझते हैं कि आप कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में जेमिफ्लोक्सासिन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो सबसे पहले जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होता है हमारे लंग्स के अंदर की, जो हमारे फेफड़ों के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उसको ट्रीट करता है जेमिफ्लोक्सासिन। उसके अलावा हम देखें तो लंबे समय तक जो ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स रहते हैं और बैक्टीरियल इन्फेक्शन समझो कि आपके लंग्स के अंदर फैला है उसके कारण ये एक सिम्टम डेवलप हो रहा है, तो उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन जो वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तीसरी कंडीशन न्यूमोनिया की, वो भी एक रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के बैक्टीरिया के कारण आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर इन्फेक्शन फैल रहा है तो उसको भी ठीक करता है ये जेमिफ्लोक्सासिन। फिर साइनसिस की कंडीशन होती है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की, जिसके अंदर समझो कि आपके किडनीज के अंदर इन्फेक्शन फैला है, आपके ब्लेडर के अंदर है, यूरेटर के अंदर है, या फिर यूरेथ्रा का पोर्शन, मतलब कि जब पूरा यूरिनरी ट्रैक आपका इन्फेक्टेड होता है बैक्टीरियाज के कारण, तो उसके इलाज में ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। फिर प्रोस्टेट ग्लैंड के अंदर जो इन्फेक्शन होता है बैक्टीरियाज के कारण, तो उसके इलाज में भी GEMIFLOXACIN को जो है वो हम प्रिस्क्राइब करते हैं। और जो स्किन के ऊपर इन्फेक्शन होता है तो उसमें भी GEMIFLOXACIN जो है वो यूज़ की जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा यूरिनरी ट्रैक है पूरा, कि उसके इलाज में भी GEMIFLOXACIN प्रिस्क्राइब की जाती है, न्यूमोनिया और बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है ये एंटीबायोटिक। तो उसके DOSE को हम समझते हैं। तो ये इसका जो स्टैंडर्ड DOSE की हम बात करें तो 320 मिलीग्राम वंस अ डे रहता है, ओडी के तौर पे दी जाती है ये मेडिकेशन, और कोर्स रहता है पाँच से सात दिन का। तो यहाँ पे आप देखो ये जो टैबलेट का ब्लिस्टर है उसमें कंपनी ने सिर्फ पाँच ही टैबलेट दी है, because उसका DOSE ही खासकर पाँच दिन का होता है और ज़रूरत पड़ने पर ही दूसरे दो दिन जो है वो पेशेंट लेता है। खासकर पाँच दिन लेने से ही इन्फेक्शन जो है वो ठीक हो जाता है। मतलब दिन में एक ही टैबलेट खानी है और ये सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन तक ही ये मेडिकेशन का कोर्स जो है वो रहता है। अब उसके वर्किंग के बारे में समझते हैं कि कैसे ये मेडिकेशन जो है वो काम करती है। तो जैसे दूसरे फ्लोरोक्विनोलोन्स काम करते हैं कि वो जो डीएनए गायरेज एंजाइम होता है उसको इनहिबिट कर देते हैं बैक्टीरियाज के अंदर की, जिसके कारण उनके अंदर जो डीएनए के रेप्लिकेशन की जो प्रोसेस है वो स्टॉप हो जाती है। तो यहाँ पे आप देखो कि जो डीएनए रेप्लिकेशन होना जरूरी है किसी भी बैक्टीरिया के अंदर, कि उसका जेनेटिक मटेरियल जब मल्टीप्लाई होता है तो वो अपनी ग्रोथ कर पाते हैं, बट समझो कि उसके अंदर डीएनए का ही रेप्लिकेशन नहीं हो रहा है, और डीएनए रेप्लिकेशन के लिए जो जरूरी डीएनए गायरेज एंजाइम है, टोपोआइसोमरेज एंजाइम है, तो उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर देता है ये GEMIFLOXACIN मेडिकेशन। और इस तरह से बैक्टीरिया की जो है वो अंदर डीएनए ना बनने से आगे उनकी ग्रोथ नहीं हो पाती और उनकी डेथ हो जाती। तो इस तरह से ये मेडिकेशन काम करता है। अब उसके SIDE EFFECTS हम देखें तो सबसे पहले ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको डिजीनेस जैसा फील होता है, मतलब कि पेशेंट को नींद आ सकती है, ड्राउसीनेस जैसा जो फील करता है पेशेंट। फिर पेट में दर्द होना, मतलब कि स्टमक पेन जैसा पेशेंट फील करता है ये मेडिकेशन लेने के बाद। नोजिया मतलब कि उल्टी हो जाना, जी घबराना जैसे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। और आपके माउथ के अंदर आप बीटर टेस्ट जैसा फील करते हैं कि आपको बीटर या फिर जो कड़वास महसूस होती है आपके माउथ के अंदर। फिर इनडाइजेशन मतलब कि खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ है, अपाचन की जो कंडीशन है, ऐसा जो है वो पेशेंट फील करते हैं। कुछ लोगों को डायरिया हो जाती है और बहुत सारे केसेस में ऐसा भी देखने को मिलता है कि अगर कोई पर्सन हाई डोज में उसको खा लेता है कि मतलब कि अभी जो हमने डोज की बात की कि 320 मिलीग्राम दिन में एक ही बार लेनी है, बट समझो कि पेशेंट दो या तीन बार ले ले तो उनको सीवियर डायरिया जो है वो हो सकते हैं, मतलब कि काफ़ी सीवियर दस्त हो सकते हैं और आपके हार्ट बीट जो है वो ये मेडिकेशन इरेगुलर जो है वो करवा सकती है। फिर दूसरे साइड इफेक्ट्स हम देखें तो ब्लिस्टर्स, मतलब कि आपके जो हाथ है उसके ऊपर जो आपको ब्लिस्टर्स जैसा बन जाता है, मतलब कि यहाँ पे जो डायग्राम में आप देख रहे हैं कि रेड रेड कलर के जो स्पॉट्स बन जाते हैं, दाने दाने बन जाते हैं, ऐसे ब्लिस्टर्स देखने को मिलते हैं और वहाँ पे आपको जो है वो खुजली जैसा या फिर ईचिंग जैसा आपको फील होता है। फिर स्किन के ऊपर आपको रेडनेस जैसा देखने को मिलता है, बर्निंग सेंसेशन मतलब कि जलन होती है आपको स्किन के ऊपर, और स्किन के ऊपर रैशेज होना और स्किन के ऊपर कई बार सूजन भी देखने को मिलती है। तो ये साइड इफेक्ट समझो कि और ज़्यादा सीवियर हो रहे हैं तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना जो है वो आपको बंद कर देनी चाहिए। फिर ये जो साइड इफेक्ट समझो कि काफ़ी ज़्यादा हाई हो रहा है कि जो अभी हमने आपको बताया कि समझो कि हार्ट बीट और ज़्यादा इरेगुलर हो रहे हैं, तो तुरंत ये मेडिकेशन को बंद कर देनी चाहिए और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को इन्फॉर्म करके दूसरा जो सेफ एंटीबायोटिक्स होते हैं कि लाइक कोई सेफालोस्पोरिन में आपको सूट हो रहा है या फिर जो फ्लॉक्सासिन्स में समझो कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, लीवोफ्लॉक्सासिन है, वो समझो कि आपको सूट हो रहे हैं, तो वो लेके आप जो है उसका इलाज कर सकते हैं। अब बात करते हैं उसके वार्निंग्स की, तो कौन से वार्निंग्स रहेंगी। तो अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर किसी को एलर्जी हो जाती है, सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं जेमिफ्लोक्सासिन को लेने के बाद, स्किन के ऊपर ब्लिस्टरिंग देखना या फिर स्किन का कलर चेंज हो रहा है, आप ऐसा फील कर रहे हैं। फिर आपके माउथ के अंदर आपको स्वेलिंग देखने को मिल रही है, आपके चेहरे के ऊपर सूजन देखने को मिल रही है, जीभ का भाग है, लिप्स का भाग है, गले में या फिर आपके हाथ पैर, मतलब कि पूरे बॉडी पे अचानक से सूजन देखने को मिल रही है, तो ये लेना बंद कर देना चाहिए। बेहोश हो जाता है कोई पेशेंट या फिर उसको चक्कर आने लगते हैं ये मेडिकेशन लेने के बाद, तो आपको लेना बंद कर देना चाहिए। एंड अचानक से आपको चेस्ट पेन जैसा आप फील करें, मतलब कि छाती में दर्द हो रहा है, पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है या फिर बैक पेन जैसा हो रहा है, तो तुरंत आप जो है वो ये मेडिकेशन बंद कर दें और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को इन्फॉर्म करें और सेफ अल्टरनेटिव जो है वो आप ले सकते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करें तो कौन से लोगों को जेमिफ्लोक्सासिन नहीं खानी है, तो सबसे पहले pregnancy and breast feeding period के दौरान इसको यूज़ नहीं करना है। सेकंड, अगर आपको डायरिया हुआ है, दस्त हुआ है, पर डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो उस वक्त आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तीसरी कंडीशन, किसी को डायबिटीज़ है और डायबिटीज़ के अंदर डायबिटीज़ कंट्रोल में नहीं है, मतलब कि उनका शुगर लेवल काफ़ी कम रहता है, डाउन रहता है, तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन नहीं खानी है। फिर जी सिक्स पी डी की मतलब कि ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस की डेफिशिएंसी है आपके शरीर के अंदर, तो ये मेडिकेशन आप यूज़ ना करें। आपके ब्लड के अंदर मैग्नीशियम की मात्रा समझो कि काफ़ी कम है, पोटेशियम की मात्रा शरीर में कम है, आपको जो है वो मिर्गी के दौरे पड़ते हैं तो भी ये जेमिफ्लोक्सासिन को यूज़ ना करें। मतलब कि जिनको सीज़र या फिर जो हम कहते हैं कि एपिलेप्सी के सिम्टम्स आपके अंदर है, या फिर मायस्थेनिया ग्रेव्स के एक जो स्केलेटल मसल्स रिलेटेड एक डिसऑर्डर है, तो इनमें से कोई भी कंडीशन आपके शरीर में है तो जेमिफ्लोक्सासिन को यूज़ ना करें। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स को जो हमने स्पेशली आपके लिए डिज़ाइन किया है कि जिसके अंदर आप सीख पाएंगे बहुत सारी दवाइयों के बारे में, उनके बेसिक यूज़ सीख सकेंगे कि जैसे यहाँ पे हम जेमिफ्लोक्सासिन के बारे में सीखे कि उसके यूज़ सीखे, फिर उसके डोज के बारे में हमने सीखा, उसके SIDE EFFECT, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशन। तो ऐसे ही सीखे बहुत सारी दवाइयों के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स हमने स्पेशली आपके लिए जो डिज़ाइन किया है तो एक्सेस कर पाओगे PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। और इसको ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप भी आप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। So good luck and all the best.